एक्चुअली Ayurveda का सबसे बड़ा ड्रॉबैक ही यही रहा है कि Ayurveda ना जनरेशन टू जनरेशन चला है और लोग अपनी नॉलेज शेयर नहीं करते थे।
Okay. हम्म।
और जितनी चीज़ें होती थी ना बस वो अपने पास कंसाइज रखते थे और उन्हीं के साथ वो चीज़ें चली जाती थी।
ओके।
इसलिए Ayurveda कभी बढ़ा नहीं। टाइम के साथ Ayurveda को जहाँ बढ़ना चाहिए था वो ख़त्म हो गया। एक फ़ेज़ ऐसा है जब लोगों ने Ayurveda फॉलो करना ही बंद कर दिया। ज़्यादा हँसी तो देखिए एक चीज़ आपने सुनी होगी, अगर आपको वेट कम करना है गर्म पानी में शहद डाल के पीजिए, नींबू एक निचोड़िए, आप पतले हो जाएँगे।
<laughs> बिल्कुल। हाँ, हाँ।
ये बहुत गलत है, बहुत गलत है, क्योंकि Ayurveda मानता है कि अगर आप हनी को हीट करते हैं, ये एज अ पॉइजन वर्क करता है।
ओके। हम्म। जी। वाह।
आपकी बॉडी में धीरे धीरे टॉक्सिन्स एक्यूमुलेट होते हैं, जिसका इफेक्ट आपको शायद हो सकता है पाँच साल बाद, दस साल बाद आए, बट आएगा ज़रूर।
हम्म। वाह।
Ayurveda में जब बताया ही आपकी बॉडी तीन टाइप की है, वात पित्त कफ, तो आप सेम कैसे फॉलो कर सकते हो?
हम्म।
वात वाले ने अगर सोलह घंटे डाइटिंग कर ली ना तो उसकी बॉडी में तो बहुत बुरा हाल हो जाने वाला है, है ना।
ओके।
पित्त वाला थोड़ा सा ज़्यादा कर सकता है, कफ वाला सोलह घंटे कर सकता है, बट आप पहले ये जानो कि आपकी बॉडी है कैसी, और अगर आप करने लगोगे ना तो तो फिर लेने के देने पड़ जाएँगे उसमें।
हम्म। ओ वाह। हम्म। वाह, तो अपना बॉडी टाइप बॉडी टाइप जानना ज़रूरी है फास्टिंग के लिए भी।
बॉडी टाइप जानना ज़रूरी है, आप जनरलाइज कर ही नहीं सकते, Ayurveda को कभी भी जनरलाइज नहीं कर सकते।
हम्म। वाह। हम्म।
मैंने बोला ये चीज़ अवेलेबल है, ये फ्रूट अवेलेबल है और अगर आप ये खाओगे तो आपका फैट लॉस हो जाएगा, तो ऐसा सबके लिए नहीं होगा, बॉडी अलग अलग है।
हम्म। वाह।
जैसे हम बोलते हैं कि Ayurveda जो है लॉर्ड धन्वंतरी हैं, भगवान धन्वंतरी हैं जो Ayurveda के भगवान हैं या मेडिसिन के भगवान हैं, तो कहीं ना कहीं मेरा उन पर ट्रस्ट रहा हमेशा और मैं यही बिलीव अपना उन पर रखता रहा, Ayurveda पर बिलीव रखता रहा, तो Ayurveda ने मुझे कभी धोखा नहीं दिया।
बिल्कुल। Doctor Ankit Aggarwal, welcome to the small town show.
Thank you so much.
कैसे हैं आप, कैसा फील कर रहे हैं?
बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ और एक एक्सपीरियंस भी लेना चाहता था podcast का डेफिनेटली, क्योंकि इंस्टाग्राम यूट्यूब तो ऑलरेडी कर रहे हैं, बट podcast का आज तक एक्सपीरियंस नहीं था।
बिल्कुल।
एंड मैंने आपका काम देखा है इंस्टाग्राम पे, सो it मेरे को लगा कि मेरे को जाना चाहिए और बहुत अच्छा एक एक्सपीरियंस भी मिलने वाला है, और देहरादून का जहाँ स्पेशली बात हो तो वहाँ तो ज़रूर होना चाहिए।
<laughs> Thank you so much. मेरे को ये देख के बहुत अच्छा लग, लगा कि देहरादून में एक Ayurveda क्लिनिक है और आप उसको इतनी अच्छी तरह से चला रहे हैं, क्लिनिक में ही नहीं बल्कि इंस्टाग्राम में भी, जहाँ आप रील्स डाल रहे हो और इतनी कूल रील्स हैं कि देख के लगता है कि यार एक बार जाके हम भी एक्सपीरियंस करते हैं। तो बहुत ग्रेट वर्क सर।
एक्चुअली हुआ क्या था कि लॉकडाउन का टाइम था, टाइम ही टाइम था, तो क्लिनिक पर जाते थे बट खुद को रिस्ट्रिक्टेड रखते थे थोड़ा सा।
हाँ।
तभी से मैंने अपना इंस्टाग्राम स्टार्ट किया था <clears throat> proper way में।
हम्म।
तो स्टार्टिंग में Ayurveda में जैसे होता है कि हम थोड़ी सी नॉलेज शेयर कर रहे थे, Ayurveda क्या है, क्या चीज़ें हैं, कैसे हैं, बट ना धीरे धीरे क्वेश्चंस आने लगे कि Ayurveda से कुछ होता है क्या, हमें चूज़ करना चाहिए, Ayurveda बहुत स्लो होता है, Ayurveda से कुछ नहीं होता है, ये है वो है, बहुत सारे क्वेश्चन आए। तो हमने कहा कि यार इतना जवाब हम दे रहे हैं, कमेंट बॉक्स भरा हुआ है, स्पैम हो रखा है, इनबॉक्स में आ रहा है, it's better to show them.
बिल्कुल।
फिर हमने शो करना स्टार्ट किया कि हम करते क्या एक्चुअली, Ayurveda में होता क्या है। तो बेसिकली हमारी जो फील्ड है वो पंचकर्म की है। पंचकर्म वर्क करता है डिटॉक्सिफिकेशन, जैसे एक आम भाषा में आज हो गया कि डिटॉक्स कर रहे हैं, but it's not just like that. Body को बैलेंस करना, डिजीज से बचाना, और अगर कोई क्रॉनिक डिजीज है उसको कैसे इरेडिकेट करना बॉडी से, that is panchakarma. वो Ayurveda का एक छोटा सा एक पार्ट है।
ओके।
तो हमने उसको दिखाना शुरू किया कि एक्चुअल में रियल पंचकर्म है क्या। तो छोटी छोटी वीडियोस, अब रील आ गई तो धीरे धीरे छोटी छोटी वीडियोस डालना शुरू करा, वेज दिखाए, और जो भी रिजल्ट ओरिएंटेड था, कोई ऐसा पेशेंट है जिसको एक्चुअली में वो प्रॉब्लम है, सो we show that ये ट्रीटमेंट है और ये इस चीज़ के लिए है।
हम्म।
सो आप कहीं भी हो इंडिया में, कहीं भी हो दुनिया में, तो you can take that treatment. और थोड़ा सा लैंग्वेज वाला नहीं है कि आप इंग्लिश हिंदी वाला कुछ नहीं, ताकि सब लोगों के लिए वो कंटेंट ईजिली अवेलेबल हो।
हम्म। बिल्कुल।
और हमारा मेन फोकस यंगस्टर्स पे था कि आज के टाइम में Ayurveda को हम कैसे बूम कर सकते हैं।
हम्म।
वो तभी हो सकता है जब हम आज की जनरेशन को पकड़ के चलेंगे। जो पुराने हैं वो उनको पता है कि भाई हमें किस टाइम तक क्या चीज़ फॉलो करनी है, क्या करनी है, बट इन द एंड उनको भी पता है कि Ayurveda में आना है जहाँ क्रॉनिक डिजीजेस हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
बट आज अगर मेरी मदर को कुछ है या मेरे फ्रेंड की मदर को या उनकी फैमिली में कुछ है, उसका पहला इनिशिएटिव होना चाहिए कि this is the right treatment, हमें Ayurveda में जाना है। आज भी हम Ayurveda को ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट समझते हैं, बट एक्चुअली में Ayurveda should be a primary treatment. India से स्टार्ट हुआ है और पूरी दुनिया में फैला है, और सारा जो भी आज ट्रीटमेंट हम देखते हैं, Ayurveda is the mother of each and every treatment.
हम्म। Hmm.
Still हम इसको ऑल्टरनेटिव मानते हैं। This is not alternative, you should take this as primary treatment.
बिल्कुल।
So यही पर्पस था और उसी में लगे हुए हैं।
हम्म, बिल्कुल। अ, मैं आपको अपनी समझ बता देता हूँ ayurveda की, मैंने जितना पढ़ा और समझा है कि Ayurveda दुनिया का सबसे पुराना healing science है और ये एक healing science ही नहीं बल्कि एक lifestyle है।
राइट
एक अच्छी डाइट, अच्छी सोच रखना, अ, जो जड़ी बूटियाँ हैं, जो सप्लीमेंट्स Ayurveda के होते हैं उसको अच्छे से लेना, इस सब का एक पैकेज है। और Ayurveda की नॉलेज से हम ये सीखते हैं कि माइंड, बॉडी और सोल को हम कैसे बैलेंस रख सकते हैं।
राइट।
तो मेरी ये समझ है, आप, मैं चाहता हूँ आपको इसको एक अच्छे से एलैबोरेट करें और सिंपलेस्ट वे में बताएं कि Ayurveda एक्चुअली है क्या। जो लोग पहली बार Ayurveda का नाम भी सुन रहे हैं तो वो भी समझ जाए।
एक्चुअली ये बिल्कुल सही बात है कि Ayurveda सबसे पुराना है, क्योंकि Ayurveda का ना ओरिजिन नहीं बताया गया कि ओरिजिन कब हुआ था।
हम्म, बिल्कुल।
बस ये बताया कि ब्रह्मा जी ने इसको स्मरण किया था, सिर्फ उन्होंने रिकॉग्नाइज किया।
ओके, वाह,
और जो चार वेद है हमारे, उसमें से अथर्ववेद के अंदर से Ayurveda निकला है।
ओके, वाह,
सो इतना पुराना है, जब सब कुछ भी नहीं था तो ये तब स्टार्ट हुआ। एंड डेफिनेटली Ayurveda, जैसे आज हम देखते हैं कि सिर्फ मेडिसिन में या हम कोई प्रोडक्ट बेस्ड देखें, Ayurveda वो नहीं है। Ayurveda का जो मतलब है, बेसिक प्रिंसिपल है, वो कहता है स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम। पहले स्वास्थ्य की रक्षा करनी है, उसके बाद अगर आपको डिजीज हुई है then you have to protect that, तब आपको उसको ट्रीट करना है। सो सबसे पहले तो ये ट्रीटमेंट नहीं है, ये पहले lifestyle ही है, जो आपने बिल्कुल कहा।
हम्म,
एंड उसको कैसे बैलेंस रखना है ये Ayurveda हमें सिखाता है। तो उसके अंदर सब चीज़ आती है। Ayurveda, अब आज हम yoga, Spirituality इसके बारे में बात करें तो Ayurveda के ही पार्ट है ये भी। हम शायद इंडिया में ज़्यादा नहीं देख रहे हैं बट बाहर ये चीज़ बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है।
बिल्कुल।
अभी हमारे पास कुछ टीम आई हुई थी ब्राज़ील से तो वो Spirituality पे ही रिसर्च कर रही है और वो इंटरव्यू करने आई थी। हमने Ayurveda और Spirituality के बीच में कुछ वर्कशॉप्स किए थे तो वो ये जानना चाहते थे कि ये एक्चुअल में पर्पस है क्या और लोग यहाँ yoga करने क्यों आते हैं। ऋषिकेश है, हरिद्वार है, ये they they are now yoga capital है ना। और कहीं ना कहीं हम देखें Ayurveda का ओरिजिन भी उत्तराखंड में ही है। बहुत कम लोगों को पता होगा कि यहाँ पे कोटद्वार में चरक डांडा एक जगह है, जहाँ पे चरक ऋषि जो थे हमारे, वहाँ पे बैठ के उन्होंने चरक संहिता बनाई है और आज भी वहाँ पर है, मंदिर बना हुआ है और हम लोग सब लगे हुए हैं उस मंदिर को डेवलप करने में।
हाँ। जी। ओके।
तो ये पूरा ओरिजिन उत्तराखंड में ही है, ये भी बहुत कम लोग जानते हैं।
वाओ! वाओ! जैसा कि आपने बताया कि Ayurveda का वर्णन अथर्ववेद में किया गया है।
नहीं,
तो जब Ayurveda इतना पुराना है तो क्या ये हो सकता है कि Ayurveda में कुछ ऐसी चीज़ें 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 हो और कुछ ऐसी टेक्निक्स हो जो अब हम हमारे पास एक्सेसिबल भी नहीं है, जिसको हम यूज़ भी नहीं कर सकते हैं अब?
एक्चुअली Ayurveda का सबसे बड़ा ड्रॉबैक ही यही रहा है कि Ayurveda ना जनरेशन टू जनरेशन चला है और लोग अपनी नॉलेज शेयर नहीं करते थे और जितनी चीज़ें होती थी ना बस वो अपने पास कंसाइज रखते थे और उन्हीं के साथ वो चीज़ें चली जाती थी।
ओके। हम्म। ओके।
इसलिए Ayurveda कभी बढ़ा नहीं। टाइम के साथ Ayurveda को जहाँ बढ़ना चाहिए था वो ख़त्म हो गया। एक फेज़ ऐसा है जब लोगों ने Ayurveda फॉलो करना ही बंद कर दिया, बहुत कम था, बहुत कंसाइज हो गया, बहुत छुपा हुआ रह गया वो।
हम्म।
तो जितने आज हम जो बात करते हैं ना कि Ayurveda में रिसर्च नहीं है, चीज़ें नहीं हैं, जितने हम संहिता पढ़ते हैं वो सब रिसर्च वर्क ही है। वो एग्जैक्टली वो चीज़ें लिखती हैं, हम उसको फॉलो करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं और सक्सेसफुल होते रहते हैं। बट प्रॉब्लम क्या है कि नॉलेज शेयर नहीं होती थी।
हम्म।
अगर आ, किसी भी जनरेशन में हम देखें, किसी के ग्रैंड पेरेंट को पता है तो वो उसी फैमिली में चल रही है, वो शेयर नहीं करते थे। यही चीज़ को कॉन्सेप्ट चेंज करने के लिए ही हम लोग लगे हुए हैं कि हम स्टूडेंट्स भी तैयार कर रहे हैं, हम वैद्य तैयार कर रहे हैं।
हम्म।
हमने टारगेट बनाया हुआ है कि we have to make hundred vaidyas.
हम्म।
हम जब ये अचीव करेंगे तो उनको हम अगला टारगेट देंगे, you have to make hundred vaidyas. जो मुझे आता है I will teach you everything.
बिल्कुल।
तब जाके Ayurveda स्प्रेड होगा, तब जाके हम जो उसको चाहते हैं एक मेन स्ट्रीम साइंस बनाना, वो तभी बन सकता है।
हम्म। बिल्कुल। और आप शायद से वर्कशॉप्स भी कराते हैं इसके लिए?
नहीं,
क्या क्या सिखाते हैं आप वर्कशॉप्स में?
वर्कशॉप्स में मैं कोशिश करता हूँ वो सब कुछ सिखाऊँ जो मुझे आता है।
ओके।
मैं बेसिकली फोकस करता हूँ पंचकर्म के ऊपर ही, क्रॉनिक डिजीज़ेस के ऊपर, कैसे आपको डायग्नोज करना है, कैसे ट्रीटमेंट करना है, क्या अप्रोच होनी चाहिए आपकी, और Ayurveda आपको कैसे गाइड कर सकता है उस चीज़ में, not just with the treatment but also to balance life as well, to balance diet as well, क्या एक्सरसाइज करनी है, क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है, वो पूरा हम उसमें एक्सप्लेन करते हैं।
हम्म। हम्म। ओके। तो Ayurveda कहता है कि Ayurveda की नॉलेज से हम बॉडी को बैलेंस रखने में हेल्प करते हैं। जो चीज़ें हैं, जो बॉडी को, माइंड को, सोल को डिसबैलेंस कर रही है, वो क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं?
ठीक है,
lifestyle से रिलेटेड, जो हम डाइट ले रहे हैं उससे रिलेटेड, जंक फूड।
ये तो है, बट Ayurveda में ना तीन बेसिक प्रिंसिपल हैं जो हम बोलते हैं त्रिदोष हैं, वात, पित्त एंड कफ।
Okay. Okay.
अब इन्हीं के ऊपर पूरी बॉडी बैलेंस है।
हम्म।
अगर ये नॉर्मल लेवल में है तो आपकी बॉडी एक सिंपल हार्मनी में है, जहाँ आपकी बॉडी माइंड सोल एक नॉर्मल इंटैक्ट पोजीशन में है। बट अगर इसमें इम्बैलेंस होता है, मान लीजिए वात बढ़ गया है, पित्त बढ़ गया, कफ बढ़ गया, तो वो एक सर्टेन डिजीज़ क्रिएट करता है। ये बिल्कुल हमारी फिंगरप्रिंट की तरह होता है, कभी भी किसी का सेम नहीं होता, हर किसी का अलग है।
Okay.
उसको हम प्रकृति बोलते हैं, जो हमारी एक बार डिसाइड हो गई, वूम में डिसाइड हो गई, और वो लाइफ टाइम हमारी प्रकृति सेम रहती है।
हम्म। Okay. तो एक इंसान के पास वो एक एनर्जी सोर्स रहेगा जो विद
एक एनर्जी सोर्स रहेगा, एक कॉन्स्टिट्यूएंट रहेगा।
और बाकी दोनों ही रहेंगे।
नहीं नहीं नहीं, जैसे वात पित्त कफ है, वात मान लीजिए आपकी बॉडी के अंदर वात फिफ्टी परसेंट है, पित्त थर्टी परसेंट है और कफ ट्वेंटी परसेंट है।
हाँ। हम्म। ओके। ओके।
सो ये आपका बॉडी का कॉन्स्टिट्यूएंट हो गया, ये आप ही की बॉडी में रहेगा और किसी में नहीं मिलेगा, ये सेम आपकी बॉडी में हो गया।
ओके। हम्म। ओके। हम्म।
ये हो गया एक बैलेंस कंडीशन।
ओके।
बट अगर इसमें इम्बैलेंस होता है, जो बॉडी में है अगर उसमें इम्बैलेंस हो, मान लीजिए आपका वात सेवेंटी चला गया, दैट इज़ एन इम्बैलेंस.
हम्म। हम्म।
अगर वात बढ़ेगा, वात बैलेंस करता है आपकी बॉडी में सारी मूवमेंट्स, पित्त बैलेंस करता है आपका डाइजेशन, कैटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म।
हम्म। ओके। हम्म।
तो अगर पित्त इम्बैलेंस हुआ तो ये सारी चीज़ें डिस्टर्ब। कफ बैलेंस करता है आपका प्रोटेक्शन, जितना भी बॉडी के अंदर फ्लूइड है वो बैलेंस होता है कफ के, कफ से।
ओके। हम्म। ओके।
और जितनी मूवमेंट है इन सब चीज़ों की, पित्त और कफ के पास अपनी मूवमेंट नहीं है, तो वा, वात ही है जो उनको मूवमेंट देता है।
ओके। हम्म।
तो अगर वात इम्बैलेंस होगा तो डेफिनेटली वो उनके साथ अटैच होकर बॉडी में डिजीज़ करना स्टार्ट कर देता है।
हम्म। तो अगर जैसे मेरी बॉडी में वात ज़्यादा है, तो मैं अगर बॉडी में पित्त या कफ ज़्यादा हो गया तो वो डिसबैलेंस हो जाएगा?
यस, डिसबैलेंस हो जाएगा।
ओके।
अब हमें इसे बैलेंस करने के दो तरीके होते हैं। अगर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जहाँ पे पंचकर्म का पार्ट आता है, तो हम उसको एक्सट्रैक्ट आउट करते हैं, उसको बॉडी से निकाल देते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
ठीक है, सर्टेन टेक्निक्स होते हैं, कुछ ट्रीटमेंट होते हैं जिससे हम बॉडी को निकाल देते हैं।
हम्म।
अगर वो थोड़ा सा इम्बैलेंस है तो हम सिर्फ मेडिसिन से उसको एक नॉर्मल लेवल में ले आते हैं, ताकि वात पित्त कफ एक नॉर्मल लेवल में रहे, और वो ही एक health है प्रॉपर।
हम्म। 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 तो अ, हमें पता कैसे चलता है कि इस इंसान में वात, पित्त या कफ क्या ज़्यादा है, क्या कम है, क्या बिल्कुल ही कम है?
एक एक ऐसी टेक्निक है जो हम यूज़ करते हैं, हम नाड़ी परीक्षा यूज़ करते हैं, पल्स डायग्नोसिस।
ओके। जी। ओके। ये क्या होता है?
पल्स डायग्नोसिस होती है कि मैं आपका हाथ पकड़ के आपको बता सकता हूँ कि आपकी बॉडी के अंदर क्या क्या इम्बैलेंस है, बॉडी के कौन से पार्ट में इम्बैलेंस है, क्या क्या प्रॉब्लम्स है, वो बता सकता हूँ सिर्फ पल्स देखकर।
ओके। हम्म। सिर्फ पल्स देख के? वाह।
जितना आप सीखते जाते हैं, जैसे आपने सुना होगा पुराने वैद्य ये भी बता देते थे कि आपने क्या खाया है, ठीक है, अभी हम उस लेवल तक नहीं पहुँचे, बट एक Ayurveda एक ऐसा फेज़ है जिसमें आप हर दिन सीख रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
और मैं तो अभी भी मानता हूँ कि मैं हर दिन सीख ही रहा हूँ, है ना।
हम्म।
बचपन से हम Ayurveda कर रहे हैं, थर्ड जनरेशन वैद्य हूँ मैं, बट अभी भी ऐसा फेज़ है, ये ये साइंस कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। आप जितना सीखेंगे उतना कम है।
बिल्कुल। और बचपन में हमको वो दिखाया जाता था ना मूवीज़ में कि लीड एक्टर है, वो एक्शन फिल्म है, वो उसको मार दिया या कुछ तो पानी में फेंक देते हैं, फिर वो एक जंगल में तैर के उसकी बॉडी चली जाती है, कोई बूढ़ा आदमी उसको ले जाता है, कुछ जड़ी बूटियाँ बनाता है।
हम्म।
तो इस तरह से हमको Ayurveda दिखा रखा है कि ये Ayurveda है।
<laughs> राइट। एक्चुअली ये इंसिडेंट एक बार मेरे साथ भी हुआ है।
ओके।
एक बार क्या हुआ, एक पेशेंट आए थे काफ़ी दूर से, तो वो मेरी क्लिनिक ढूंढते हुए वहाँ पर आए, तो आके रिसेप्शन में बैठे वो, तो जब उनको बुलाया गया मेरे केबिन में जब वो आए, तो उनको लगा शायद कोई और आएगा अभी।
हम्म।
तो जब मैं बैठा हुआ था तो उन्होंने बोला क्या आप ही वैद्य हैं? मैंने कहा यस, मैं ही वैद्य हूँ। हमें लगा कुछ कोई बूढ़ा सा आदमी होगा, दाढ़ी होगी, धोती कुर्ता पजामा पहना हुआ होगा कुछ ऐसा, तो सफ़ेद कपड़े पहने होंगे, बट आप तो बिल्कुल सूट वगैरह पहन के आप ऐसे बैठे हो, बिल्कुल ये कैसे वैद्य हुए? मैंने कहा इट्स अब जैसे टाइम चेंज हो रहा है, so you have to be with the era.
हम्म।
और आप ऐसे नहीं कि आप ठीक है जब ज़रूरत होती है हम वो भी पहनते हैं, बट आप हमेशा वो चीज़ पहन के नहीं रह सकते।
बिल्कुल। हम्म।
आप जो वर्क कर रहे हैं वो अपनी नॉलेज से वर्क कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो ये ये मेंटालिटी है लोगों की अभी भी।
हम्म, वो ही है। तो आप जब जैसे क्लिनिक में रहते हैं, आपके पास काफ़ी पेशेंट्स आते होंगे, सबसे ज़्यादा जो बीमारी आप फेस करते हैं वो क्या है?
कोविड के बाद से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ गई है डेस्क जॉब।
हम्म।
डेस्क जॉब की वजह से स्पाइनल डिसऑर्डर्स बहुत बढ़ गए हैं, है ना।
ओके।
जितने भी वाइट कॉलर जॉब्स हैं जिसमें सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, लंबर स्पॉन्डिलोसिस, मतलब आप हर समय लैपटॉप के आगे बैठे हैं, यहाँ पे पेन है आपके, उसकी वजह से माइग्रेन हो रहा है, साइनस की प्रॉब्लम हो रही है, स्टिफनेस है, आप हर समय बैठे हुए हैं तो आपके लोअर बैक पेन हो रही है, ये बहुत ज़्यादा बढ़ गया।
ओके।
तो अब यंग एज में भी मतलब एक स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम एक ऐसी होती थी जो हमें आफ्टर थर्टीज़ बहुत ज़्यादा मिलती थी या फोर्टीज़ के बाद तो बहुत मिलती थी, बट सिक्सटीन के एज से पेशेंट आने स्टार्ट हो गए हैं।
हम्म, बिल्कुल।
सिक्सटीन टू ट्वेंटी फाइव हमारे पास रेशियो ज़्यादा है जिसमें स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम हो रही है, बैक स्पाइनल प्रॉब्लम, लॉर्डोसिस की प्रॉब्लम, उनकी बैक टिल्ट होना स्टार्ट हो गई है, है ना।
हाँ।
ये प्रॉब्लम्स आ रही है, शियाटिका की प्रॉब्लम आ रही है, तो ये स्पाइनल इश्यूज बहुत ज़्यादा बढ़े हैं अभी।
हम्म। हम्म, उसका ट्रीटमेंट क्या होता है?
ट्रीटमेंट में आ, हम पंचकर्म और Ayurveda दोनों की मदद से हम जी
एक बार पंचकर्म भी एक बार अ, समझा देंगे कि ये है क्या, हीलिंग ही है एक तरह की?
हाँ, पंचकर्म एक हीलिंग है।
हम्म।
पंचकर्म के अंदर क्या है, मेनली पांच कर्म होते हैं जिसके अंदर वमन, विरेचन, वस्ती और नस्य।
हम्म।
वस्ती जो है दो तरीके की होती है, अनुवासन और निरूह, और नस्य।
ओके।
ये पांच कर्म हो गए। वमन जो होता है वो सबसे डिफिकल्ट प्रोसेस है और सबसे अच्छा प्रोसेस है टू बैलेंस कफ।
हम्म।
विरेचन जो है that is to balance पित्त। वस्ती जो है that is to balance वात। ये आपने तीन कॉन्स्टिट्यूएंट बैलेंस कर लिए।
ओके।
उसके बाद आता है नस्य। नस्य इज जो ये होता है कि आपको मेडिसिन आप नोज़ के थ्रू देते हैं और ये आपके माइंड को बैलेंस करता है, एक सिंक बनाता है और ये जो हेड रीजन है हमारा, ये कफ का स्थान माना जाता है।
ओके।
तो अगर आप इसको बैलेंस करेंगे, जो प्रोटेक्शन लेयर है अगर वो ज़्यादा बढ़ गई तो डेफिनेटली आपकी मेमोरी भी वीक होने वाली है, आप लिथार्जिक होने वाला है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो उसको बैलेंस करने के लिए नस्य किया जाता है। तो ये पांच कर्म है बेसिक।
हम्म। ओके।
इसके अंदर बहुत सारे हंड्रेड्स ऑफ ट्रीटमेंट हैं जो अलग अलग बॉडी पार्ट्स के लिए अलग अलग डिफाइंड है।
हाँ।
जो हम एक्सटर्नली करते हैं उसको हम शमन के अंदर कहते हैं।
हम्म।
शमन मतलब टू बैलेंस दैट थिंग, उसको सिर्फ हमने लोकली, अगर किसी को नी प्रॉब्लम है तो हमने नी पे एक करा जिसको हम जानूबस्ती कहते हैं, तो हमने वहाँ पे किया, वो वहाँ पे बैलेंस हो गया।
ओके।
साइनल फ्लूइड है, जैसे लोगों में आम भाषा में कहते हैं ना, ग्रीस बनना बंद हो गई, घुटनों में आवाज़ आ रही है, तो उस चीज़ के लिए ट्रीटमेंट करते हैं जहाँ पे हम रीजनरेशन के लिए पुश करते हैं उसको।
हम्म। हम्म।
ये हो गया शमन के अंदर। शोधन हो गया जो ये पांच मेजर कर्म हैं जिसके अंदर हम इंटरनल मेडिसिन देते हैं और बॉडी को प्योरीफाई करते हैं, डिटॉक्सीफाई करते हैं।
ओके ओके ओके। अ, लोगों को ये Ayurveda जब पता नहीं होता तो इससे डर भी लगता है कि इसकी जो मेडिसिन हैं अगर हम लेंगे तो कोई साइड इफ़ेक्ट ना हो जाए, क्योंकि आदत है डॉक्टर के पास जाके वो दवाइयाँ लेने की।
हम्म।
तो आप इसके बारे में लोगों लोगों को क्या बताना चाहेंगे?
आ, दो चीज़ें हैं इसमें।
हम्म।
पहली, Ayurveda के अंदर बहुत सारी भस्में यूज़ होती हैं। लोग ये बोलते हैं कि भस्मों की वजह से लोगों की किडनी डैमेज होती है, लीवर डैमेज होते हैं, बहुत सारी बातें। बट ये बातें भस्में हुआ कि हम मिनरल्स यूज़ करते हैं जिनको हम प्योर फॉर्म में उनको बर्न करके उनको आ, एक प्रोसेस होता है उसके थ्रू उसकी एशेस बनाते हैं।
भस्म हुआ क्या? ओके। ओके। हम्म।
जैसे गोल्ड है आ, या डायमंड है, इनकी एशेस यूज़ करते हैं हम।
ओके।
ये बहुत पोटेंट होती हैं और बहुत बेनिफिशियल होती है, Specially in cancer patient बहुत अच्छा काम करती हैं।
हम्म। हम्म। okay.
तो लोगों में यह है कि इसकी वजह से किडनी और लीवर डैमेज हो जाएंगे।
ओके।
बट ये चीज़ आई कहाँ से है ना? जो अब किसी चीज़ को डिफेम करना है तो someone else is working very hard to defame that thing.
हम्म।
अब वो चीज़ हुई, ऑलरेडी इसके ऊपर इतनी रिसर्च हो चुकी है, आजकल इतनी अच्छी अच्छी कंपनी है, वो हर मेडिसिन के साथ अपना क्यू आर कोड देते हैं जिसके साथ आप पूरा उसको क्वालिटी चेक कर सकते हो। तो वो भी चीज़ नहीं है। दूसरी चीज़ क्या आती है कि अब मेडिसिन्स के बारे में बोलते हैं कि Ayurveda है, कई लोग इसमें स्टेरॉइड्स तो नहीं दे रहे हैं, कोई मेडिसिन ऐसे तो नहीं दे रहे हैं। अब आप सोचो जो पेशेंट ऑलरेडी बीस साल से स्टेरॉइड्स खा रहे हैं एंड ही इज़ आस्किंग कि आप इसमें कोई स्टेरॉइड तो नहीं दे रहे हो। अगर आप स्टेरॉइड से ठीक हो रहे होते तो आप बीस साल में हो चुके होते।
हम्म।
Now we are working with the herbs, हम हर्ब्स यूज़ कर रहे हैं, प्योर फॉर्म मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं, प्लांट्स यूज़ कर रहे हैं आपकी बॉडी को रीजनरेट करने में, सिर्फ सप्रेस नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
Ayurveda कभी भी सप्रेस नहीं करता या सिम्टोमेटिक वर्क नहीं करता, वो रूट कॉज पे वर्क करता है।
हम्म।
हो सकता है आपकी बॉडी के अंदर बीस सिम्टम्स मिल जाए हमें एक बार में, पर तो इसका मतलब ये नहीं हम बीस मेडिसिन लेंगे।
बिल्कुल।
है ना? आज बड़ा सिंपल है, आपके सिर में दर्द हुआ, हमने एक टैबलेट उठाई, खा ली, सिर दर्द ठीक।
हम्म, बिल्कुल।
बट अगर हम ये सोचें सिर दर्द हुआ क्यों, रीज़न क्या था, उसके ऊपर Ayurveda काम करता है, वो रूट कॉज पे काम करता है।
हम्म। तो जो चीज़ बॉडी को डिसबैलेंस कर रही है वो डिसबैलेंस का पता करना ज़रूरी है बैलेंस करने के लिए पहले।
Yes yes.
okay, Okay. अ, Ayurveda और होम्योपैथी में कोई डिफरेंस है? क्या डिफरेंस है?
डिफरेंस वैसे तो नहीं मैं बोलूँगा क्योंकि uh, दोनों के अंदर हर्ब्स यूज़ होते हैं, उसमें टिंचर बेस्ड होते हैं जहाँ पे अल्कोहल यूज़ होता है, यहाँ पे प्योर फॉर्म ही होता है जिसमें हम पाउडर या टैबलेट फॉर्म में करते हैं, तो उसको प्रोसेस नहीं करते बहुत ज़्यादा, तो बस इतना डिफरेंस है।
हम्म। ओके।
Ayurveda इंडिया का है, होम्योपैथ जर्मनी का है, तो वहाँ से आया है।
ओके, Okay, okay.
But origin कहीं ना कहीं देखा जाए तो Ayurveda कहीं ना कहीं एक मदर रही है हर ब्रांच को स्टार्ट करने में, क्योंकि इसी को ही सबसे पहला माना गया है।
हम्म। हम्म। क्या होम्योपैथी के कोई साइड इफेक्ट्स हैं?
देखिए, किसी भी मेडिसिन के कोई साइड इफेक्ट या इफेक्ट्स दोनों चीज़ हैं।
हम्म। ओके।
अगर आप ayurvedic मेडिसिन भी ले रहे हैं जो आपको रिक्वायर्ड नहीं है तो साइड इफेक्ट्स हैं डेफिनेटली।
हम्म, ओके, ओके।
आजकल हर कोई इन्फ्लुएंसर्स ये बोलता है ना कि आप अश्वगंधा ले लो बहुत अच्छा रहेगा, ब्राह्मी ले लो दिमाग शांत रहेगा, नींद अच्छी आएगी, बट ऐसा नहीं होता।
हम्म, हम्म।
अगर आपकी बॉडी को रिक्वायर्ड नहीं है, आप अननेसेसरी लोगे तो डेफिनेटली साइड इफेक्ट होगा।
हम्म।
तो लोग बोलते हैं ना Ayurveda का साइड इफेक्ट नहीं होता, और होता है तो बहुत ज़्यादा है वैसा वाला है ना, तो साइड इफेक्ट होता है, जितना रिक्वायर्ड है बॉडी के लिए सिर्फ उतना लेना है, अननेसेसरी लोगे डेफिनेटली साइड इफेक्ट होगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। अ, क्या ये कह सकते हैं कि अगर हम जो दवाइयाँ हम डॉक्टर से लेते हैं, अगर हम वो यूज़ करना बंद कर दें और सिर्फ ayurvedic दवाई लें, तो क्या वो सही है या वो अपनी जगह ठीक है या ये अपनी जगह ठीक है?
देखिए, हर पैथी अपनी जगह ठीक है, बट आपको ये समझना होगा कि कहाँ पे आपको वो चीज़ रिक्वायर्ड है।
ओके। हम्म।
जहाँ पे आपको इमरजेंसी कंडीशन है डेफिनेटली आप दूसरी पैथी में जाएंगे आप, है ना, आपको कोई सर्जरी रिक्वायर्ड है आप दूसरी पैथी में जाएंगे। बट अगर कोई क्रॉनिक डिजीज़ है या कोई इनिशिएशन है किसी भी डिजीज़ स्टार्ट होने की, तो आप Ayurveda से उसको बैलेंस कर सकते हैं।
हम्म।
हमारे बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जो हमारे पास क्रॉनिक कंडीशन में आए थे, बट आज अगर उनको खांसी जुकाम भी होता है ना, तो सबसे पहले वो कोशिश करते हैं कि Ayurveda स्टार्ट करते हैं। इवन बच्चों के लिए भी वो ये चाहते हैं कि हम बाकी पैथी में ना जाएं, पहले हम Ayurveda ही स्टार्ट करें। वो ही एक ट्रस्ट होता है जो वो बिल्ड होता है धीरे धीरे, और वही करना है।
हम्म। हम्म। कभी-कभी ऐसे होता है कि हम डॉक्टर पे जाते हैं, हम बहुत अनईजी फील करते हैं, ऐसा लगता है कोई बीमारी है, बट डॉक्टर पे गए और पता लगता है कि कोई बीमारी नहीं है, कुछ पता नहीं लगता है। तो क्या Ayurveda से हमें पता लग सकता है कि क्या बीमारी है, क्या चल रहा है बॉडी में?
जैसे मैंने आपको बताया ना कि Ayurveda में जितने हम मॉडर्न डायग्नोस्टिक टूल्स हैं, पहले तो नहीं होता था कोई भी, तो हम चेक कैसे करते थे, बॉडी से ही चेक करते थे, नाड़ी से चेक किया हमने, पल्स डायग्नोस किया, टंग से चेक किया, यूरिन से चेक किया, फीसिस से चेक किया, आई से चेक किया। तो ये अलग अलग मेथड्स हैं जो हम चेक करते थे। बहुत बार ऐसा होता है कि पेशेंट ने रिपोर्ट्स कराई, रिपोर्ट्स बिल्कुल नॉर्मल हैं, फिर भी बीमारी है।
हम्म।
फिर उसको फर्दर स्टडी के लिए भेजते हैं कि आपको सीटी कराना है, एमआरआई कराना है, एक्सरे कराना है, वट एवर इज़ रिक्वायर्ड. तो कई बार हमारे साथ भी ऐसा हुआ है कि हमने जैसे डायग्नोज किया, हमें लगा कि इसकी बॉडी में वात इम्बैलेंस है, बट रिपोर्ट्स में कुछ नहीं आ रहा है, बट प्रॉब्लम है। जैसे ही हम वात पे काम करना स्टार्ट किया, डेफिनेटली हमें रिजल्ट आया। अब उसको हम क्या बोलें कि ये चीज़ थी नहीं है, ये टूल्स में नहीं है अवेलेबल, बट ऐसा नहीं है, हर चीज़ हम डिटेक्ट नहीं कर सकते सिर्फ ब्लड लेवल पे, या हम रेडियोलॉजिकल मेथड जितने भी यूज़ कर रहे हैं उस पर हम सिर्फ रिलाई नहीं कर सकते।
हम्म। ओके।
देखिए, एक डॉक्टर के लिए ना जितने भी टूल्स हैं वो सिर्फ एक सपोर्टिव चीज़ें हैं कि हमारा जो डायग्नोसिस बना है उसको कंफर्म करने के लिए कि हाँ भाई ये तो नहीं है या इसके अलावा कोई और दूसरी चीज़ तो नहीं है, सिर्फ हम उसको कंफर्म करने के लिए करते हैं। हमारी नॉलेज या हमारी एजुकेशन जो रहती है मेडिकल साइंस में, वो स्पेशली ये रहती है कि हम अपने स्किल से कैसे उसको डायग्नोज कर रहे हैं, मेन वो है। और कई बार हमें ज़रूरत भी नहीं होती कोई भी टेस्ट कराने की, वो वैसे भी हो जाता है।
हम्म। कई बार ऐसे भी होता है जो डॉक्टर्स हमको दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करते हैं उनसे हमें बहुत लेजीनेस फील होती है, उसके कुछ वो साइड इफ़ेक्ट्स हमें दिखते हैं कि थकान लग रही है, नींद आ रही है, तो उसके वो दवाई हमने ले ली और वो जो साइड इफ़ेक्ट्स हमको उस दवाई के बाद आए हैं, उसके बाद अगर हम ayurvedic दवाई लेते हैं तो कोई प्रॉब्लम है उसमें या?
देखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अगर आप कोई भी मेडिसिन एक शॉर्ट टाइम पीरियड के लिए लेते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती। हाँ, अगर आप ट्रीटमेंट बीच बीच में तोड़ते हैं, स्पेशली अगर आप एलोपैथिक ट्रीटमेंट की बात करें, अगर आप एंटीबायोटिक्स ही खा रहे हैं और लंबे टाइम से आप एंटीबायोटिक्स खा रहे हैं, तो डॉक्टर्स खुद ही आपको सजेस्ट करते हैं कि ये आपके लिए सेफ़ नहीं है, ये बेटर नहीं है, क्योंकि आप जो भी आप एंटीबॉडीज़ के लिए आप वर्क कर रहे हैं, उसमें एंटीजेंस के लिए वर्क कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी को भी वो साइड इफेक्ट देती है।
हम्म।
तो कभी भी लंबे टाइम तक तो मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए, बट हाँ, अगर आप Ayurveda में शिफ्ट करते हैं तो उसका एक तरीका होता है कि जब भी आप कोई लंबे टाइम से मेडिसिन ले रहे हो, उसके बाद हम जब हमें Ayurveda में शिफ्ट करना है तो हम ग्रेजुअली शिफ्ट करते हैं उसको, चेंजेस नहीं करते हैं।
हम्म। ओके।
कोई ऐसा नहीं कि आज आप आए और हमने एकदम मेडिसिन को बंद किया, हम धीरे धीरे उसको टेपर डाउन करते हैं ताकि बॉडी अपने आप उसको हील करने लगे और जो ड्रॉबैक्स आएंगे उसके, जो भी विड्रॉल सिम्टम्स आएंगे उसको भी बैलेंस करें।
हम्म। हम्म।
तो कोई ऐसा ना हो कि हम एक डिजीज़ ठीक कर रहे हैं और उसके एडवर्स इफेक्ट आ जाए, तो उसको बैलेंस करते हुए चलते हैं।
हम्म। हम्म, ओके। हम्म। तो अभी थोड़ी फन बातें करते हैं।
बिल्कुल।
Ayurveda में अभी तक आपने कितने मिथ सुने हैं और उनकी रियलिटी क्या है? जो आजकल सब ऑनलाइन हो गया है ना, तो लोग बहुत बकवास करने लगे हैं कि ये करो, ये करो, ये करो, ये नुस्खे हैं इसके लिए।
हाँ,
तो आपने क्या ऐसी चीज़ें सुनी है जिसको देख के आपको बहुत हंसी आई हो ये चीज़ें सुन के, और रियलिटी क्या है एक्चुअली में?
सबसे ज़्यादा हंसी तो देखिए एक चीज़ आपने सुनी होगी, अगर आपको वेट कम करना है गर्म पानी में शहद डाल के पीजिए, नींबू एक निचोड़िए, आप पतले हो जाएंगे।
<laughs> बिल्कुल। हाँ, हाँ।
ये बहुत गलत है, बहुत गलत है, क्योंकि Ayurveda मानता है कि अगर आप हनी को हीट करते हैं, ये एज अ पॉइजन वर्क करता है।
ओके। हम्म। जी। वाह।
आपकी बॉडी में धीरे धीरे टॉक्सिन्स एक्यूमुलेट होते हैं, जिसका इफेक्ट आपको शायद हो सकता है पाँच साल बाद, दस साल बाद आए, बट आएगा ज़रूर।
हम्म। वाह।
तो पेशेंट जब पूछता है ना कि हम तो सब कुछ अच्छे से फॉलो करते हैं, हम तो जिम भी जाते हैं, हम सब कुछ अच्छे फॉलो कर रहे हैं, ये डिजीज़ कहाँ से हो गई हमें, हमें तो हो ही नहीं सकता, हमारी तो फैमिली में भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
रीज़न ये होता है।
वाह।
आज जो हम जितना भी खाना खा रहे हैं, जंक फूड है, अगर मैं वाइट सॉस पास्ता की बात करूँ, आई थिंक सबको पसंद है, उसके अंदर मिल्क एंड सॉल्ट एडेड है।
हम्म। बिल्कुल।
मिल्क और सॉल्ट को कभी एक साथ नहीं लेना चाहिए, है ना।
हम्म। वाह।
कोई चिकन बर्गर खा रहा है, उसके साथ कोल्ड कॉफ़ी पी रहा है, ठीक है, बड़ा मज़ा आ रहा है, बट नॉनवेज के साथ कभी मिल्क ऐड नहीं होना चाहिए।
हम्म।
ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान नहीं रहती हैं।
हम्म।
हम रीहीटिंग करते हैं, हमें सबको पता है कि खाना बार बार गर्म नहीं करना चाहिए, है ना, बट माइक्रोवेव करते हैं हम।
हम्म।
और जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो हॉस्टल में रह रहे हैं, पीजी में रह रहे हैं, उनके पास सोल्यूशन ही यही है।
बिल्कुल।
आप फ्रेश मील कितनी बार खा रहे हैं? इंडिया फिर भी बहुत ब्लेस्ड है कि आप यहाँ डेली कुक करते हैं।
हम्म।
आधी कंसल्टेशन तो हमारी इसी टाइम में बीत जाता है कि हम बाहर समझाते हैं लोगों को कि आप अपना डेली खाना बनाइए, एटलीस्ट एक टाइम तो बनाइए। जितने भी स्टूडेंट्स फॉरनर्स हमारे पास पढ़ने आते हैं, जैसे उनकी आदत क्या है, वो सात दिन का खाना एक बार में बनाएंगे, उसको पैक करके अलग रख देंगे, डेली निकालेंगे, एक प्रोटीन का स्कूप डाला उसमें, गर्म किया, हीट किया और उसको खा लिया डेली।
बिल्कुल। हम्म।
ये प्रोसेस है।
ओके।
आप जितनी बार उसको रखेंगे, मतलब Ayurveda मानता है आपका खाना स्टेल हो रहा है, मतलब सड़ रहा है, प्लस गुरु होता जा रहा है, हैवी होता जा रहा है आपके डाइजेशन के लिए, जो आपके डाइजेस्टिव फायर को बहुत इफेक्ट देगा।
हम्म। हम्म। ओके। आई थिंक बार बार हीट करके उसके न्यूट्रिएंट्स भी बहुत कम होते जा रहे हैं।
न्यूट्रिएंट्स वैल्यू तो डेफिनेटली कम हो जाएगी, बट आप एक एक होता है ना, हम बोलते हैं जैसे त्रिदोष मैंने बताया, ऐसे ही सत्व भी होता है, सत्व रज तम।
हम्म। जी। ओके।
सत्व वो चीज़ें होती है जो हम बोलते हैं ना एक सात्विक पुरुष है, सत सात्विक खाना है, ठीक है, वो क्या, वो ऐसी चीज़ है जो आपकी बॉडी को और माइंड को बिल्कुल बैलेंस रखती है।
हम्म। हाँ।
ये हो गया मेंटल लेवल पे जो हम बात कर रहे हैं।
हम्म।
तम हो गया, बहुत लोग ऐसे होते हैं जैसे अरे ज़िंदगी में कुछ नहीं रखा है, सब बर्बाद हो गया, सब कुछ नहीं रखा है, मेरा दिल टूट गया, अब मैं मरना चाहता हूँ। ये ये हो गया तामसिक गुण, जो आप हमेशा आप अपने आप को फील करते हैं लोनली, आप एक डार्क में फील करते हैं अपने आप को।
हम्म। हम्म।
एक होता है राजसिक, मैं ही हूँ सब कुछ, मैंने ही किया है, मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मतलब आपके अंदर एक रॉयल वाला एक वो चीज़ आया, not in a good sense, royal वाला मतलब आपके अंदर ईगो आया है कि मैं है सब कुछ हूँ।
हम्म। हम्म। hmm, hmm, hmm. हम्म।
ये चीज़ों को बढ़ाता है। जब आप पुराना खाना खाते हैं तो रज और तम दोनों को बढ़ाता है।
ओके। ओके।
अगर आप पेशेंट हैं एंग्जाइटी डिप्रेशन के, अगर आप ऐसा खाना खाते हैं तो आपकी प्रॉब्लम कभी सॉल्व नहीं होगी।
वाह।
तो जब हम उन पेशेंट को ट्रीट करते हैं तो बहुत ज़रूरी होता है कि वो डाइट क्या ले रहे हैं वो बताना।
हम्म।
अगर वो बासी खाना खाए जा रहे हैं स्पेशली फीमेल्स में, तो ये प्रॉब्लम बढ़ती जाएगी।
वाह। ओके। और वैसे वेट लॉस करने का सही तरीका है क्या? अगर हम एक्सरसाइज को साइड रखें, डाइट पे ही अगर हम फोकस करें तो सही तरीका क्या है वेट लॉस का?
आपकी डाइजेस्टिव फायर अपने आप में सफिशिएंट है, जिसे हम Ayurveda में जठराग्नि बोलते हैं।
जी। जी।
जो भी हम खाना खा रहे हैं वो डाइजेस्ट होती है, एसिमिलेट होती है और सात धातुओं में डिवाइड हो जाती है, जो हमारी पूरी बॉडी को फुलफिल करती है।
आप कुछ भी खाना खा रहे हैं बैलेंस्ड फॉर्म में, तो आपकी बॉडी उसको डाइजेस्ट करेगी, आपके दोष बैलेंस रहेंगे, तो कभी भी आप वेट पुट ऑन नहीं करेंगे।
ओके।
वेट क्या है? वेट का मतलब होता है आप एक्स्ट्रा फैट अपनी बॉडी में स्टोर कर रहे हैं, बॉडी अपने आप को प्रिपेयर कर रही है कि अगर कभी खाना नहीं मिला तो हम इसको यूटिलाइज करेंगे।
हम्म।
बट ऐसा होता नहीं है, कभी नहीं होता, हम सिर्फ वो स्टोर ही करते जाते हैं, है ना।
हम्म। ओके। बिल्कुल।
तो वो जो एक्यूमुलेशन है, अगर आपकी डाइजेस्टिव फायर नॉर्मल है, आप खाना टाइम से खा रहे हैं, एक्सरसाइज नहीं कर रहे, मैं अगर उसको साइड रखूँ, आपने टाइम फिक्स कर दिया कि आपको जब भूख लग रही है तब आप खाना खा रहे हैं, आपको जितना मील खाना है, Ayurveda मानते हैं कि अगर आपके स्टमक को हम फोर पार्ट्स में डिवाइड करें तो three should be filled, one should be empty.
हम्म। हम्म। हम्म।
पर हम क्या करते हैं, गले तक जब आ जाता है ना तब तक खाते हैं, है ना।
बिल्कुल। ये हर इंडियन का ही है। हाँ।
अब बोले अब सांस नहीं आ रही है, अब नहीं खाया जाएगा, और यहाँ तक वो नहीं होना चाहिए कभी भी।
<laughs> बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
आपको पता होना चाहिए कि कैपेसिटी कितनी है।
हम्म।
अगर आप चार रोटी खा सकते हैं, कोशिश करें तीन रोटी खाएं उसको। अगर आप इतना ही करते हैं तो बॉडी अपने आप आपकी अपने आप को बैलेंस रखे, कभी भी फैट पुट ऑन होगा ही नहीं।
हम्म।
और कभी भी ना आप ये मत सोचिए कि वेट लॉस करना है, आप हमेशा अगर सोचे भी तो इंचेस लॉस के बारे में सोचें।
हम्म।
वेट लॉस में आपके मिनरल्स, फैट, विटामिन्स सब कुछ आते हैं। जब आप लूज़ करते हैं तो आप सब कुछ लूज़ करते हैं।
हम्म। हम्म।
आपने बहुत लोग ऐसे भी देखेंगे कि आज बहुत वेट लूज़ तो कर लिया, बट अब घुटनों में दर्द हो रहा है, फेस बहुत अजीब हो गया, स्किन थोड़ी सी रिंकली हो गई, है ना, ये चीज़ें आती हैं।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो अगर आप करना ही चाहते हैं अगर एक्टिवली, तो इंचेस लॉस के बारे में सोचें, क्योंकि इंच मतलब फैट लॉस करना, सिर्फ फैट कटना है, तो वो आप कर सकते हैं।
हम्म। और काफ़ी लोग फैट लो वेट लॉस के चक्कर में अ, नहीं अपनी डाइट ही चेंज कर देते हैं। और अ, मैंने किसी बहुत बड़े न्यूट्रिशनिस्ट को कहते हुए सुना था कि डाइट चेंज करने से आपका वेट लॉस नहीं होगा, वो आपको और वीक बना देगा, क्योंकि जो बचपन से हम खाना खा रहे हैं उसी ने हमारी बॉडी बनाई है, ब्रेन सेल्स बनाए हैं, हम वही छोड़ के एकदम शिफ्ट कर देंगे तो बॉडी के लिए भी एक बहुत बड़ा शॉक रहता है।
हम जितने रिसर्च वर्क फॉलो करते हैं ना, वो इंडिया की नहीं फॉलो करते हैं, हम वेस्टर्न कंट्रीज़ की फॉलो करते हैं।
जी बिल्कुल।
आज बहुत फेमस हो गया ग्लूटेन फ्री डाइट।
हाँ।
ग्लूटेन के बारे में किसने सुना था पहले, कहाँ था ये पहले?
जी हाँ बिल्कुल।
हम बचपन से रोटी खा रहे हैं, बचपन से आटा खा रहे हैं, ग्लूटेन कहाँ से आया?
<laughs> हाँ। हाँ।
लैक्टुलोज इंटॉलरेंस, बचपन से दूध पी रहे हैं, है ना।
हम्म। बिल्कुल।
अब जाके लैक्टुलोज इंटॉलरेंस होगा, और अब बच्चे बचपन से ही हो जा रहे हैं, एक्चुअली हो जा रहे हैं, क्योंकि अब मदर्स मिल्क नहीं दिया जा रहा है, काउज मिल्क नहीं दिया जा रहा है, और अवेलेबल भी नहीं है।
हम्म। हम्म। ओह। हम्म।
अगर मैं रियलिटी देखूँ, आजकल हमें दूध से पैकेट में मिलता है, अवेलेबल ही नहीं है।
हम्म।
बट ये जितनी भी टर्म्स है ना, ये इंडिया के नहीं है, है ना।
हाँ।
विटामिन डी डेफिशिएंसी बहुत ज़्यादा हो गई है, इंडिया में कहाँ से होगी?
बिल्कुल।
इंडिया के पास छः सीज़न है, धूप निकलती है।
हाँ।
यहाँ ऐसा नहीं है कि धूप निकली और आज छुट्टी मिल गई ऑफिस से कि आज आप सनबेद कर सकते हैं, ऐसा नहीं है।
हम्म। हम्म।
यहाँ सब चीज़ अवेलेबल है, है ना।
बिल्कुल। हम्म।
इंटरमिटेंट फास्टिंग है, ये लोग बहुत फॉलो कर रहे हैं कि आपको सोलह घंटे भूखा रहना है।
हम्म। हम्म।
Ayurveda में जब बताया ही आपकी बॉडी तीन टाइप की है, वात पित्त कफ, तो आप सेम कैसे फॉलो कर सकते हैं?
हम्म।
वात वाले ने अगर सोलह घंटे डाइटिंग कर ली ना, तो उसकी बॉडी में तो बहुत बुरा हाल हो जाने वाला है।
ओके।
है ना?
हम्म।
पित्त वाला थोड़ा सा ज़्यादा कर सकता है, कफ वाला सोलह घंटे कर सकता है, बट आप पहले ये जानो कि आपकी बॉडी है कैसी, और अगर आप करने लगोगे ना तो तो फिर लेने के देने पड़ जाएंगे उसमें।
ओके। ओह वाओ। हम्म। वाओ, तो अपना बॉडी टाइप बॉडी टाइप जानना ज़रूरी है फास्टिंग के लिए भी।
बॉडी टाइप जानना ज़रूरी है, आप जनरलाइज कर ही नहीं सकते, Ayurveda को कभी भी जनरलाइज नहीं कर सकते।
हम्म। वाओ। हम्म।
मैंने बोला ये चीज़ अवेलेबल है, ये फ्रूट अवेलेबल है और अगर आप ये खाओगे तो आपका फैट लॉस हो जाएगा, तो ऐसा सबके लिए नहीं होगा, बॉडी अलग अलग है।
हम्म। वाओ। तो मैं जैसे सोलह घंटे कर लेता हूँ, मैंने वो ट्राई किया है, तो मेरा बॉडी टाइप क्या हुआ?
हम्म। नहीं, हम उस वे में, उस वे में यस, हम ये नहीं बोलेंगे आपने कर लिया, कर तो आप लोगे, है ना, कर हर कोई लेगा, वात भी कर लेगा, पित्त भी कर लेगा, कफ भी कर लेगा, है ना।
अच्छा, वो देखना पड़ेगा। Okay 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 okay. हाँ ओके हाँ। बट क्या वो ज़रूरी है नहीं? ओके। हम्म।
आप अननेसेसरी अपनी बॉडी को पुश करोगे, आप सब कुछ कितनी लिमिट्स चाहें आप ले जा सकते हो अपनी बॉडी की, बट वो क्या आपके लिए सही है वो जानना ज़रूरी है।
हम्म। ओके। हम्म, वाह। और अभी देहरादून में आपको पता ही होगा मोमोज़ बहुत फेमस है यहाँ के, और लोग मोमोज़ के पीछे पागल हो रखे हैं, मोमोज़ खाते रहते हैं। मैं बहुत बोर हो गया मोमोज़ खा खा के। तो मोमोज़ का लॉन्ग टर्म में क्या इफेक्ट रहता है बॉडी में, और जंक फूड को ही अगर हम ले लें, और इसका, अ, इसको अगर हमें ठीक करना है और कोई बीमार हो गया इस वजह से, तो क्या ट्रीटमेंट रहता है ayurvedic मेडिसिन को अगर हम देखें तो, ट्रीटमेंट को देखें?
अ, जो भी जंक फूड है ना, जैसे भाई मैंने बात की कॉम्बिनेशंस की, ये अकेला ऐसा कॉम्बिनेशन है जिसके अंदर दोनों इनकम्पैटिबल डाइट है।
जी। हम्म।
इनकम्पैटिबल मतलब कोई दो ऐसी चीज़ें हमने मिक्स करी जो खाने में तो बहुत टेस्टी है बट उनके गुण अलग है, उनकी प्रॉपर्टीज़ अलग है।
हम्म। ओके। हम्म।
अगर आप उसको ऐड ऑन करेंगे तो डेफिनेटली वो आपकी बॉडी में डिजीज़ क्रिएट करेगी।
वाह।
यही रीज़न है कि पंचकर्म क्यों बना। पंचकर्म इसलिए बना कि आप अपने सीज़न के अकॉर्डिंग, अगर आप नॉर्मली फिट रहना चाहते हैं तो हर सीज़न के अकॉर्डिंग बताया हुआ है कि इस सीज़न में ये पंचकर्म होना चाहिए। आपके जाने अनजाने में बॉडी में टॉक्सिन्स आएंगे। मान लीजिए आप डाइट फॉलो कर रहे हैं बट आप दिन में सो रहे हैं तो कब बढ़ेगा आपका, रात को जाग रहे हैं वात बढ़ेगा आपका, ठीक है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो अगर आप जाने अनजाने में भी कर रहे हैं तो बॉडी के अंदर इम्बैलेंसेस हो रहे हैं।
हम्म।
अगर वो इम्बैलेंसेस बहुत माइनर स्टेज में और आपने सीजन के अकॉर्डिंग, जैसे बताया आचार्यों ने, आपने पंचकर्म ले लिया तो आपकी बॉडी बैलेंस हो गई, मतलब आपने बॉडी के अंदर जो एक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो रहा था आपने उसको रिमूव कर दिया तो डिजीज़ क्रिएट ही नहीं होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर आप ये एक सर्टेन रूल फॉलो करते हैं, आप एटलीस्ट एक रूल होना चाहिए कि आप हर सिक्स मंथ्स में एक ayurvedic डॉक्टर से मिलें, उनसे मिलके बात करें, अपनी बॉडी टाइप को जानें और क्या इम्बैलेंस है उसके अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट लें।
हम्म।
ज़रूरी थोड़ी आपको डिजीज़ का वेट करना है, वेट करने से पहले उसको ठीक कर लो, ज़्यादा बेटर है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अ, आप मुझे कुछ ऐसे प- तीन या पांच कुछ सप्लीमेंट्स बता सकते हैं ayurvedic जो मतलब लोग एवरीडे लाइफ में ले ही सकते हैं?
देखिए वही चीज़ है, जैसे मैंने आपको बताया ना कि अश्वगंधा बोलते हैं कि आप हर जिम करने वाले को अश्वगंधा लेना चाहिए, शिलाजीत लेना चाहिए।
बॉडी टाइप। जी। हम्म।
शिलाजीत अश्वगंधा कुछ ऐसे पोटेंट ड्रग्स हैं कि अगर उसका गलत मिसयूज़ हुआ या गलत तरीके से आपने गलत क्वांटिटी उसकी ली तो वो, एक एग्जांपल देता हूँ मैं आपको।
हम्म। हम्म।
अ, एक पेशेंट था, मतलब इन जनरल एक किसी एक फ्रेंड ने पूछा कि मैंने अपने भाई को अश्वगंधा दिया है क्योंकि वो जिम जा रहा है और उसको टेस्टोस्टेरोन बूस्ट करना है अपना। उसने दो दिन लिया, तीन दिन लिया, फोर्थ डे उसको ब्लीडिंग पाइल्स हुआ and that too very severe.
हाँ।
Six day he had to be admitted in hospital.
Hmm.
Okay, seventh day उनको ब्लड ट्रांसफ्यूज किया गया। तो इस लेवल तक भी हो सकता है। अब गलती क्या हुई, उन्होंने अश्वगंधा दिया बट उनके जठराग्नि के बारे में, उनके डाइजेस्टिव फायर के बारे में नहीं पूछा।
वाह। हम्म।
अश्वगंधा कहीं ना कहीं उसको बूस्ट करता है। अगर बूस्ट करेंगे तो आपकी बॉडी बिल्कुल ड्राई होने लगेगी और उसकी वजह से आपको प्रॉब्लम होना स्टार्ट होगी।
हम्म।
सेम ऐसे शिलाजीत के साथ, अगर आपने स्पेसिफिक क्वांटिटी में नहीं लिया तो कार्डियक रेट बढ़ा सकता है, कुछ कंडीशन में हार्ट अटैक भी हो सकता है।
वाह। हम्म।
तो जनरलाइज वे में बहुत मुश्किल है Ayurveda को यूज़ करना।
मुश्किल है ऐसे मतलब बताना। ओके।
लोग जैसे गिलोय है, गिलोय बहुत फेमस हुआ है ना कि गिलोय, हर कोई गिलोय ले रहा है, हर कोई गिलोय ले रहा है।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, हाँ।
हम भी गिलोय तोड़ने गए, वहाँ पे कुछ फीमेल्स आई कि आप क्या कर रहे हैं, हमने कहा हम गिलोय तोड़ रहे हैं।
<laughs>
नेक्स्ट डे गए, वो भी तोड़ रहे थे, बट हम क्या तोड़ रहे थे, हम स्टेम तोड़ रहे थे जो यूज़ होती है, वो क्या तोड़ रहे थे, लीव्स।
हाँ। हम्म।
ये तो पता चल गया क्या यूज़ करना है, पर ये नहीं पता कौन सा पार्ट यूज़ करना है। सो, लोग फॉलो कर रहे हैं कि हमें ये चीज़ फॉलो करनी है, ये चीज़ बता दी, इसका ये यूज़ है, फॉलो करो, बट एक्चुअली में ये नहीं पता उसको यूज़ करना कैसे है।
हाँ। हम्म।
मेन वो चीज़ है, और आपकी बॉडी के लिए वो ठीक है या नहीं।
हम्म।
गिलोय हर किसी के लिए ठीक नहीं है इन जनरल, फिर भी बहुत सेफ ड्रग है, बहुत सेफ हर्ब है, आप सब में यूज़ कर सकते हैं, बट इन जनरलाइज नहीं यूज़ कर सकते आप।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। नहीं कर सकता। ओके। अ, अगर हम yoga, pranayama, meditation की बात करें और उसको Ayurveda से जोड़ें तो आपको ये कॉम्बिनेशन कैसा लगता है? क्या ये एक ही बुक के चैप्टर्स हैं अलग-अलग?
यस, एक ही बुक के चैप्टर्स हैं।
हम्म।
Ayurveda एक पूरी एक फील्ड थी, जब इंडिया में ये चीज़ डेवलप होनी थी, अथर्ववेद के अंदर से Ayurveda निकाला, उसके अंदर से ही yoga निकला, बहुत सारी अलग अलग ब्रांचेस निकली। yoga ने डेफिनेटली अपने आप को बहुत डेवलप किया है। नेचुरोपैथी है, वो भी Ayurveda के अंदर से ही निकला है, जो आप कुछ ऐसे एलिमेंट्स को डायरेक्टली यूज़ करके हील कर रहे हैं, वो भी उसी के अंदर से निकला है।
हम्म।
एक्यूपंचर है, एक्यूप्रेशर है, वो मर्म चिकित्सा के अंदर से निकला है, विद कर्म के अंदर से निकला है।
वाह।
कॉटराइजेशन मेथड जहाँ पे हम फायर यूज़ करते हैं, वो अग्निकर्म के अंदर से निकला है।
ओके। हम्म।
तो ये ब्रांचेज हैं, बस वो अपने अपने वे में वो डेवलप होती चली गई धीरे धीरे, और वो एडवांसमेंट कर रही है अपना और वो वर्क कर रही है।
हम्म।
बट येस, yoga और आपका meditation, ये सब Ayurveda के अंदर ही आता है।
हम्म। ओके। और, अ, जैसे कि लोग बहुत ही डिबेट चलती है कि अगर हम Ayurveda में शिफ्ट हो रहे हैं या हम मेडिसिन ले रहे हैं जो भी है, तो इससे हम कैंसर भी ट्रीट कर सकते हैं या कुछ जो ऐसी डिजीज़ है, डिजीज़ हैं जिनके कोई अभी तक क्योर नहीं है, माइग्रेन हो गया, कैंसर, एड्स, अ, ग्लोकोमा, तो क्या Ayurveda में इसके ट्रीटमेंट हैं अगर हम इनिशियल स्टेज में देख लें या फिर लास्ट स्टेज में भी देख लें इस चीज़ को, तो आपके पास कभी कोई ऐसे केस आए हैं या कुछ?
बहुत केसेस आते हैं ऐसे।
हम्म।
एंड uh, सबसे बुरी बात यह है कि जब ऐसे केसेस आते हैं वो हमारे पास बहुत लास्ट uh, स्टेज में आते हैं।
ओके।
जब उनकी फ़ाइल बहुत मोटी हो चुकी है तब हमारे पास आते हैं। बट uh, डेफिनेटली अगर वो इनिशियल स्टेज में आते हैं तो बॉडी को बैलेंस करना बहुत ईजी है कंपेरेटिवली और उसमें ट्रीटमेंट बहुत ईजिली किया जा सकता है। बहुत सक्सेसफुल ट्रीटमेंट रहता भी है। बट जब कोई कैंसर का स्टेज है थर्ड स्टेज या फोर्थ स्टेज में है डेफिनेटली हम उनका लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ा सकते हैं। क्योंकि सेल रीग्रोथ करना और जो डिजनरेटिव सेल उनके बन रहे हैं कैंसर कंडीशन में उसको हम थोड़ा सा रिड्यूस कर सकते हैं रेदर देन कि उनको कीमो चले या हेवी मेडिकेशन चलें जिससे डेफिनेटली उनकी लाइफ रिड्यूस ही होनी है।
हम्म। ओके।
बट हम यहाँ पे थोड़ा सा उसको बढ़ा के सपोर्ट कर सकते हैं उनकी लाइफ को।
हम्म।
बट अगर पेशेंट अर्ली अर्ली स्टेज में आ जाए तो डेफिनेटली उसमें बहुत किया जा सकता है।
हम्म, ओके। तो अ, जैसे कैंसर का जो ट्रीटमेंट होता है काफ़ी पेनफुल होता है, तो क्या Ayurveda में वो पेन थोड़ा कम रहता है या?
Ayurveda में देखिए पेनफुल तो ऐसा कोई ट्रीटमेंट नहीं है। अगर हमें पंचकर्म ऐड करना है तो बहुत रिलैक्सिंग एक प्रोसेस होता है।
हम्म।
कुछ कुछ ट्रीटमेंट होता है इंटरनल एक्सटर्नल वो देना होता है जिससे हम बॉडी को डिटॉक्सीफाई कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
प्लस मेडिकेशंस होती है नॉर्मली वो लेनी है तो ऐसा नहीं है कोई पेनफुल प्रोसीजर्स हैं या पेशेंट को बहुत ज़्यादा कुछ हेक्टिक लग रहा है या बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है if I compare to chemo और बाकी मेडिसिन से तो ऐसा नहीं है बहुत ईजी ट्रीटमेंट है एंड बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। बट हाँ ऐसा हो सकता है कि हम मेडिसिन की क्वांटिटी हमें किस वे में उसको बैलेंस करनी है इनिशियली थोड़ा सा तीन चार बार देना पड़ सकता है जैसे भी है वो मतलब पर कंपेरेटिवली बहुत ईजी है। आप अगर कोई पेशेंट कैंसर रिलेटेड ही मेडिसिन लेना चाहता है तो उसको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं बहुत ईजिली ट्रीटमेंट ले सकता है वो।
ओके। हम्म।
एंड बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं अभी वो वर्क कर रहे हैं कि एलोपैथ ट्रीटमेंट के साथ जैसे कीमो चल रही है उसके साथ वो पंचकर्म भी करा रहे हैं।
ओके।
तो उन केसेस में देखा है कि इंप्रूवमेंट ज़्यादा बेटर है।
हम्म।
एटलीस्ट मेंटल स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है।
ओके। अ, अभी आजकल यंगस्टर्स में भी ये चीज़ आ गई है, ये थोड़ा प्रॉब्लम आया है कि हेयर फॉल बहुत हो रहा है और थकान बहुत हो रही है, तो क्या इसके कुछ सप्लीमेंट्स हैं या ये भी बॉडी टाइप देख के ही हम बताते हैं?
हम्म। पहली चीज़ तो ये है जो ये दो प्रॉब्लम आई ना ये गिफ्ट हैं कोविड के।
जी। बिल्कुल।
कोविड ने हेयर फॉल दिया सबसे ज़्यादा।
हाँ।
उसके बाद ये एस थ्री एन वन जो आया दोबारा इसने लिथार्जिक कंडीशन या फीवर हुआ दो तीन दिन रहा नॉर्मल हुआ बट महीनों तक पेन रहना थकान होना ये चीज़ें आई हैं।
हाँ।
तो इसके लिए मैं आपको ये बोलूँगा कि बहुत ज़रूरी है कि एक तो आप बैलेंस डाइट लेना स्टार्ट करें। कोविड टाइम में सबसे अच्छा लोगों ने ये किया कि जंक फ़ूड तो बिल्कुल बंद हो गया फ्रूट्स लेना लोगों ने स्टार्ट किया सैलेड लेना स्टार्ट किया yoga करना स्टार्ट किया और उनकी बॉडी में बहुत अच्छे चेंजेस भी थे।
हम्म, बिल्कुल।
बहुत लोगों ने वेट लॉस किया और बहुत लोगों ने मास्टर शेफ बन गए हैं उसमें है ना?
<laughs> या।
बट उन्होंने हेल्दी वे बनाना सीखा तो उसको कंटिन्यू रखना चाहिए।
हम्म।
कहते हैं ना इंसान को अपनी health की कीमत तब समझ में आती है जब वो आईसीयू बेड पे लेटा होता है।
हम्म।
वो तब बोलता है भगवान आज बचा ले कल से मैं सब फॉलो करूँगा।
बिल्कुल। हाँ।
वो दो दिन करते भी हैं।
वो दो दिन करते हैं, फिर उसके बाद नहीं।
<laughs> फिर उसके बाद हम्म।
या ऐसी कंडीशन में हो कि मजबूर हो गए कि अब कुछ कर ही नहीं सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
बचपन में एक बार मेरे एक फ्रेंड ने बोला, मुझे दाल पसंद नहीं थी बहुत खाना ना, तो मुझे एक बार उसने बोला, शायद मैं सिक्स्थ या सेवेंथ में था, उसने बोला कि देख अगर तू अभी दाल नहीं खाएगा ना तेरे को बाद में खानी पड़ेगी। और वो बात मेरे ना ऐसी लग गई उस दिन।
हम्म।
मैंने कहा यार ये तो खतरनाक चीज़ है, अगर मेरे को बाद में सिर्फ दाल खानी पड़ी।
वाह। <laughs> हाँ।
नहीं। तो ये ये रियलिटी है वैसे कि अगर आप अभी से चीज़ों को निगलेक्ट करेंगे, अपने हेल्दी फूड को निगलेक्ट करेंगे, तो डेफिनेटली प्रॉब्लम आएगी।
हम्म। हम्म।
आजकल अगर हम बच्चों को देखें, छोटे बच्चों को देखें, तो जंक फूड पे बहुत डिपेंडेंट हो गए हैं। हम लोग फिर भी समझ जाते हैं कि नहीं यार, एक स्टेज पे जाके हमें समझ में आ जाता है कि नहीं खाना है, बट बच्चे बहुत डिपेंडेंट हो गए हैं, सिर्फ जंक फूड पे नहीं, फ़ोन एडिक्शन भी बहुत ज़्यादा हो गया है, तो इससे भी डिजीज़ बढ़ रही है।
हाँ। बिल्कुल। हम्म।
बच्चे अभी से अभी चबी लगते हैं, लगते हैं हर किसी को ना कि बच्चा बहुत क्यूट लग रहा है, चबी लग रहा है, बट एक बार वेट हाथ से निकलना स्टार्ट होता है ना तो वो कंट्रोल नहीं होता फिर, है ना।
हाँ, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
इसलिए प्री डायबिटिक कंडीशन होना बच्चों में, जुवेनाइल डायबिटिक बहुत बढ़ गया है, थायराइड कंडीशन बच्चों में बहुत बढ़ गई है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। अगर हम Ayurveda की एजुकेशन के बारे में बात करें तो ये अभी भी लोगों के लिए इतना एलियन क्यों है? लोगों को अभी भी Ayurveda ऐसा लगता है कि ये क्या है, क्या चीज़ है। लोग वेस्टर्न कल्चर को ज़्यादा फॉलो करते हैं और ये इंडिया का ही है, इंडिया के ही कल्चर से आया है। तो आपको क्या लगता है कि ऐसा क्यों है ये?
इंडिया में जब भी Ayurveda की बात होती है ना तो हमारे दिमाग में सबसे पहले केरला आता है, साउथ आता है कि Ayurveda है तो साउथ में है।
जी। जी, जी, जी।
रीज़न वहाँ का क्या है, उनकी गवर्नमेंट की सपोर्ट।
हम्म।
वहाँ पे एक रूल है, जो भी बी एम एस करेगा, that is bachelors of ayurvedic medicine and science, उसके बाद वो सिर्फ Ayurveda प्रैक्टिस ही कर सकता है और कुछ नहीं।
okay. हम्म।
अब जब आपके पास एक ही सोल्यूशन है तो आप उस पर वर्क करेंगे।
हम्म।
तो जितने भी स्टूडेंट्स वहाँ से निकलते हैं वो Ayurveda प्रैक्टिस ही करते हैं, और जहाँ पे सौ स्टूडेंट एक साथ Ayurveda प्रैक्टिस कर रहे हैं तो वो जगह फ्लरिश भी होगी।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
उत्तराखंड में अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे अलाउड है, कुछ percentage of allopathic medicine allowed है।
ओके।
तो कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो बी एम एस कर ही इसलिए रहे हैं कि वो एलोपैथिक मेडिसिन यूज़ कर सकें।
ओके।
वो ठीक है, वो एक लाइमलाइट में वर्क नहीं कर रहे हैं, बट वो वर्क कर रहे हैं।
हम्म।
अब यहाँ पे अगर पंद्रह सौ स्टूडेंट हर साल यहाँ से निकलते हैं तो उसमें से कितने प्रैक्टिस कर रहे हैं?
हम्म। हम्म।
बीस। दैट्स द रेशियो.
बिल्कुल, वाह।
मतलब अगर मैं मानूँ पंद्रह सौ स्टूडेंट में से बीस स्टूडेंट आ रहे हैं जो हर साल प्रैक्टिस कर रहे हैं, that is very less.
हम्म। और अगर ऐसे ही रहा तो धीरे धीरे फेड भी हो सकता है।
फेड हो सकता है, फेड हो सकता है, और फेड होता भी है, क्योंकि अगर मैं अपने बैच की बात करूँ, मेरे बैच में फिफ्टी एट स्टूडेंट्स थे and I am the only one practising Ayurveda.
हम्म। हम्म। hmm. वाह।
और मेरे एक सीनियर हैं, उनके बैच में भी को, कोई नहीं था, वो भी अकेले ही बैच में प्रैक्टिस कर रहे हैं।
हम्म। वाह।
तो हर बैच में से अकेला अगर एक सिंगल निकलेगा तो फिर कैसे होगा? तो इसलिए ही हमने ये एक मोटिव बनाया है कि हमें तो सौ वैद्य तैयार करने हैं, ताकि एटलीस्ट वो लोग जाके तो आगे अपने सौ वैद्य तैयार करें।
हम्म। जी।
अगर वैद्य ऐसे ही लगे रहेंगे देखिए गवर्नमेंट लेवल पे सपोर्ट मिलेगा नहीं मिलेगा वो बहुत बड़ा एक टॉपिक है।
हाँ। हम्म।
कॉलेज लेवल पे मिलेगा नहीं मिलेगा वो बड़ा एक टॉपिक है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
बट हम क्या कर सकते हैं, हम कंप्लेन करने के बजाय अपने आप ट्राई करें, अपने आप वर्क करें, कुछ ना कुछ तो आउटकम निकलेगा।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। और आप वो कर भी रहे हैं सोशल मीडिया के थ्रू। आपको लगता है कि ये एक रास्ता है जिससे हम एजुकेट कर सकते हैं लोगों को?
डेफिनेटली देखिए सोशल मीडिया बहुत अच्छा एक प्लेटफॉर्म है।
हम्म।
जब मैंने स्टार्ट किया था तब नहीं लगा था मुझे, सालों तक शायद कुछ ही फॉलोअर्स रहे थे, दो तीन हज़ार फॉलोअर बढ़े थे, बट एक पैशन था कि हाँ ये काम करना है, मतलब वो मोटिव नहीं था कि फॉलोअर्स देखा या क्या किया, बट जब करते गए सपोर्ट मिला, प्यार मिला, अब थोड़ा थोड़ा सा कभी कभी वो फ़ैन मोमेंट वाला मिल जाता है ना, तो बड़ा अच्छा लगता है वो एक।
हाँ। <laughs> हम्म। बिल्कुल। <laughs> अरे वाह! हम्म।
तो यस, सोशल मीडिया एक बहुत अच्छा एक स्कोप है और अपॉर्चुनिटी है।
हम्म।
और एक चीज़ बहुत अच्छी मेरे को लगी कि जब हमने पंचकर्म का स्टार्ट किया था ना, तो इंस्टाग्राम पे पंचकर्म से रिलेटेड कुछ था ही नहीं, ज़ीरो था, ब्लैंक था, मतलब इक्की दुक्की वीडियो इधर से उधर मिल सकती थी बट इससे ज़्यादा नहीं था।
जी। अच्छा, वाह! वाह!
बट अब मैं काउंट करके बता सकता हूँ कि ये बीस पेजेस हैं जो कर रहे हैं, तो अगर ये लोग कर रहे हैं ना तो I am very happy कि वही आप सब लोग डाल रहे हैं ना, तो लोग और देखेंगे।
ओह वाह! हम्म, वाह!
क्योंकि मैं चाहे आज मेरे बीस हज़ार फॉलोअर हों, चालीस हज़ार हों, कल वन मिलियन भी हो जाए, तब भी मेरी रीच इतनी नहीं होगी कि मैं सबके पास पहुंच सकूं।
हम्म। बिल्कुल।
तो मुझे चाहिए ऐसे कि अगर मेरे वन मिलियन है तो सौ लोग ऐसे और होने चाहिए जिनके वन मिलियन हो, तभी तो पता चलेगा कि Ayurveda क्या है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
और इससे बाहर कोई निकल ही ना सके ना फिर।
हम्म, बिल्कुल।
जब Ayurveda के बारे में पता होगा तो लोग सीधा फॉलो करेंगे Ayurveda.
बिल्कुल, बिल्कुल। और आई थिंक आपके लिए एक विन वाला मोमेंट भी है कि अगर वो वीडियो देख के आपकी क्लिनिक में कोई आए या फिर आपको कांटेक्ट करे उसके थ्रू, तो वो एक बहुत बड़ी जीत सी लगती होगी कि हाँ ये काम आया।
सबसे अच्छी खुशी ना मेरे को एक चीज़ में मिलती है, आ, किसी पेशेंट को ट्रीटमेंट दिया, मतलब मेरे पास एक पेशेंट आए थे, क्लिनिक का ऑफ टाइम था, हस्बैंड वाइफ थे, आज भी मेरे को उनका चेहरा याद आता है एकदम से।
जी।
आठ साढ़े आठ बजे के करीब का टाइम था, मैं बस ऑफ करके निकल रहा था, वो आए कि सर प्लीज़ दो मिनट आप बैठ जाइए। तो जब मैंने उनकी कंसल्टेशन स्टार्ट की तो हस्बैंड वाइफ दोनों रोने लगे, दस मिनट तक वो सिर्फ रोते रहे।
ओह। हम्म।
एंड जब मैंने उनकी कंडीशन देखी, उनको सोराइसिस की कंडीशन थी, उनके पूरे पैर में सोराइसिस था और वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका था।
जी। सोराइसिस होता क्या है?
सोराइसिस होता है एक स्किन डिजीज़ होती है, एक ऑटोइम्यून डिजीज़ होती है जिसमें हम हमारे बॉडी सेल खुद की सेल को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट होता है, तो फ्लेकिंग होना स्टार्ट होती है, बॉडी हमारी ना झड़ना स्टार्ट होती है, स्किन वो फिश स्केल्स होते हैं वैसे फ्लेक उतरना स्टार्ट हो जाते हैं।
ओके। हम्म। ओके, ओके। ओके। हम्म। जी। ओके, ओके। हम्म।
और वो इतना ज़्यादा हो गया कि अगर वो अपना नी बेंड करते थे तो it start bleeding.
वाह।
तो इतना पेनफुल और इतना इचिंग इतनी ज़्यादा होती है कि लोग लिटरली चाकू से खुजाते थे अपने आप को, इतना भयानक।
हम्म। वाह।
जब मैंने उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया, ही वॉज ऑन इम्यूनोसप्रेसेंट्स, मतलब अपनी इम्यूनिटी को डाउन करने के लिए वो मेडिसिन ले रहे थे ताकि वो थोड़ा सबसाइड सबसाइड रहे।
ओके। हम्म।
जब हमने उनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया ना so it took us almost two to three months कि हम उनको एक स्टेबल लेवल में ला चुके हैं। एंड वो इतने खुश थे, इतने खुश थे कि वो अपने बेटे को लेकर आए मेरे पास। अब मतलब मतलब एक फैमिली की तरह उन्होंने इतना ग्रीट किया, इतना वैल्यू किया।
हम्म।
कोविड टाइम आया, जिस टाइम उन्होंने अपनी मेडिसिन बंद की थी और एक ऐसी डिजीज़ है जो ऑटो इम्यून डिजीज़ है।
जी।
डॉक्टर वाज शॉक्ड कि आप मेडिसिन ले रहे हो, उनको नहीं पता था कि शायद मेडिसिन उन्होंने बंद कर दी है वो। तो आप सर्वाइव कैसे कर गए? क्योंकि immunity was the primary thing that time.
हम्म।
तो ये जो एक मोमेंट होता है ना कि जब आपका पेशेंट आपसे ट्रीटमेंट ले और खुश हो और मतलब उसकी पूरी फैमिली, एक आपने सोचो आप जब भी ट्रीटमेंट करते हैं तो आप सिर्फ उस एक पर्टिकुलर इंसान के लिए ट्रीटमेंट नहीं कर रहे, आप पूरी फैमिली के लिए कर रहे हैं क्योंकि वो सफ़र कर रहे हैं।
जी, बिल्कुल। हम्म।
और मैंने जैसे बताया पेशेंट जब हमारे पास आता है तो लंबी चौड़ी फाइल होती है उसके पास, तो एक बहुत ट्रॉमेटिक कंडीशन होती है पूरी फैमिली के लिए।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो एक सबसे वैल्यूएबल चीज़ होती है हमारे लिए।
हाँ।
और दूसरी, जब स्टूडेंट्स बहुत अच्छा काम करें, जब जिसको हम पढ़ा रहे हैं कर रहे हैं, तो स्टूडेंट्स जब अच्छा काम करते हैं तो एक स्टूडेंट ऐसे ही था कि आ, सर Ayurveda क्यों कर रहे हो, Ayurveda में तो कुछ रखा नहीं है, एलोपैथ करो आप, उसमें पेशेंट ज़्यादा आते हैं, ज़्यादा अर्न कर सकते हो आप।
जी। हम्म। हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है, आपकी अपनी चॉइस है, मेरी अपनी चॉइस है, मेरे को इसमें मन लगता है मेरा।
बिल्कुल। हम्म।
एक महीने बाद पता चला एक पेशेंट आए कि सर मैं उनके यहाँ से बस्ती करा के आया हूँ। तो मेरे लिए दो एक डाइसी सिचुएशन थी, मैं बहुत खुश भी था कि उसने फाइनली वो Ayurveda में आ गया।
हाँ। हम्म। आ गया। हम्म।
<laughs> एक ये भी सिचुएशन थी कि वो एक महीना पहले बोल गए कि सर Ayurveda एलोपैथ में कुछ मतलब Ayurveda में कुछ नहीं रखा है, एलोपैथ फॉलो करो।
हम्म।
तो मतलब कहीं ना कहीं आप अपने पैथी की तरफ शिफ्ट होते हैं और वही आपको एक, एक क्या बोलते हैं कि सेटिस्फैक्शन देता है, क्योंकि जिस चीज़ पे आपने वर्क किया है, मेहनत की है, आप अगर वही नहीं कर रहे हैं तो कैसे मन मानेगा।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। तो अभी एंड में मैं बस चाहता हूँ कि आप लोगों को बताएँ कि Ayurveda ने आपको किस तरह से हेल्प किया, आपको किस तरह का इंसान बनाया है। जैसे कि हमने कहा है कि Ayurveda एक हीलिंग प्रोसेस ही नहीं है, एक lifestyle है। तो आपको किस तरह से एक कैसा इंसान बनाता है और लोगों को Ayurveda क्यों लेना चाहिए, एक कंक्लूजन में चाहता हूँ आप कर दें।
देखिए Ayurveda ने ना बहुत सारी चीज़ें सिखाई हैं मेरे को, और जब भी हम अपनी बुक्स पढ़ते हैं, अपनी संहिता पढ़ते हैं ना, उसके अंदर बहुत माइन्यूट चीज़ें भी लिखी हैं कि आपको पेशेंट से कैसे बात करनी है, क्या-क्या चीज़ें पूछनी है। आप सोचो वो एक एंशिएंट टेक्स्ट है जो पता नहीं पाँच हज़ार साल पहले वो लिखा गया है और वो आज के कंटेक्स्ट में बिल्कुल फिट बैठता है अगर हम उसको कोरिलेट कर पाए। तो कहीं ना कहीं वो हमें, और मुझे स्पेशली अपनी लाइफ में, मैंने जब, जब तक अपनी लाइफ में खुद Ayurveda को इनकॉर्पोरेट नहीं किया, मेरा भी शायद इतना कॉन्फिडेंस नहीं था। तो जब मैंने अपनी लाइफ में इनकॉर्पोरेट किया, जब मैंने पेशेंट्स की लाइफ में इनकॉर्पोरेट किया और जो डिफरेंसेस देखे, जो चेंजेस देखे ना, वो एक स्टेप बनता चला गया, मेरा कॉन्फिडेंस इंक्रीज करता चला गया Ayurveda में।
हम्म।
हो सकता था कि शायद मैं करूँ और रिजल्ट ना मिले, मुझे अच्छा अच्छा ना लगे, डिसहार्टन हो जाए, ये बहुत कॉमन सी चीज़ है, हर फील्ड में होता है। बट कहीं ना कहीं वो मेरे को एक कॉन्फिडेंस देता रहा और मतलब मैं जैसे हम बोलते हैं कि Ayurveda जो है लॉर्ड धन्वंतरी हैं, भगवान धन्वंतरी हैं जो Ayurveda के भगवान हैं या मेडिसिन के भगवान हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो कहीं ना कहीं मेरा उन पर ट्रस्ट रहा हमेशा और मैं यही बिलीव अपना उन पर रखता रहा, Ayurveda पर बिलीव रखता रहा, तो Ayurveda ने मुझे कभी धोखा नहीं दिया मेरे को।
हम्म।
मैं हमेशा Ayurveda की मदद से फ्लरिश कर रहा हूँ, सक्सेसफुल भी हो रहा हूँ और डेफिनेटली आशीर्वाद रहा था वैसे फ्लरिश आगे भी करते रहेंगे और ऐसे ही लोगों की लाइफ में चेंज भी लाते रहेंगे Ayurveda से।
बिल्कुल। बिल्कुल सर, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और मेरे को अपने काम का बेस्ट जॉब बेस्ट चीज़ ये लगती है कि मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मैं आता हूँ, बैठता हूँ और बस बातें करते करते बहुत कुछ सीखने को मिलता है और आपसे मुझे आज बहुत कुछ सीखने को मिला और मैं कोशिश करूँगा कि मैं Ayurveda को अपनी लाइफ में और अच्छे से इम्प्लाई कर सकूँ और मैं आपके पास बहुत जल्दी आने वाला हूँ अपना बॉडी टाइप जानने के लिए <laughs> क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं देखूँ कि उसके बाद मैं क्या क्या चीज़ें ले सकता हूँ, क्या क्या नहीं ले सकता हूँ, क्योंकि ये सही तरीका है।
बिल्कुल। डेफिनेटली।
So thank you so much sir, आपको कैसा लगा?
मुझे बहुत अच्छा लगा। जैसे आपको अच्छा लगता है कि आप जैसे आप बहुत अच्छा एक काम कर रहे हैं, डेफिनेटली मेरे को बोलना चाहिए। <laughs> मैंने आपकी वीडियोस रैंडमली बहुत बार देखी है, बट जब मैंने चैनल देखा डेफिनेटली बहुत अच्छा आप काम कर रहे हैं और मुझे बुलाने के लिए thank you so much. And ये मेरे लिए भी बहुत एक चीज़ रहती है, मेरे को ना बहुत सीखने के एक रहता है कि चलो ये चीज़ एक्सपीरियंस करते हैं, वो चीज़ एक्सपीरियंस करते हैं।
जी।
मजाक मजाक में इंस्टाग्राम शुरू हुआ, मजाक मजाक में यूट्यूब शुरू हुआ और ये चीज़ें चलती रही।
बिल्कुल।
और यही एक जर्नी है लाइफ का, मतलब यही है कि आप अपनी लाइफ के साथ एक्सपेरिमेंट करें और लर्निंग हमेशा एक्टिव रखें अपनी, तभी आप चीज़ें ग्रास्प कर पाएंगे।
हम्म। बिल्कुल।
अगर आप ये सोचें कि हमें सब कुछ आता है या सब कुछ हो गया तो वो एंड हो गया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
लाइफ में अगर कंटिन्यू रहना है तो हमेशा चलते रहना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। So thank you so much sir. और देहरादून वालों के लिए गुड न्यूज़ है, आप में से जो भी सर की क्लिनिक जाते हैं Tulsi_ayurveda में, उनको 50% ऑफ मिलेगा कंसल्टेशन में और कोड आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। तो प्लीज़ जाइए, अपना बॉडी टाइप जानिए और देखिए कि आप क्या-क्या सप्लीमेंट्स यूज़ कर सकते हैं। So thank you so much, thank you so much sir आने के लिए।
Thank you, thank you so much.
<laughs> ओके।